नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल exam learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग भारत के प्रमुख दर्रों को देखेंगे जो कि आपके आगामी एग्जाम यूपीपीएससी और अदर स्टेट एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। जहां से भी जो है भारत के भूगोल के प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, उनमें दर्रों से जो है प्रश्न हमेशा पूछा जाता है। तो ये आपके लिए जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं ऊपर दर्रों का नाम लिखा हुआ है, फिर संबंधित राज्य या केंद्र शासित प्रदेश और फिर जो है उनकी विशेषताएं। तो सबसे पहला जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे काराकोरम दर्रा है, ये लद्दाख में जो है। पहले ये जम्मू कश्मीर जब जो कि जम्मू कश्मीर जब पहले राज्य था तब ये जम्मू कश्मीर में पड़ता था, लेकिन आपको पता होगा जम्मू कश्मीर और लद्दाख को दो नए केंद्र शासित प्रदेश जो है बनाए बनाए गए हैं। तो अब ये जो है लद्दाख में आपका ये भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है जिसकी ऊंचाई है पाँच हज़ार छः सौ चौंसठ मीटर। तो यदि पूछा जाए काराकोरम दर्रा जो है कि कहाँ से संबंधित है, तो ये लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में जो है स्थित है और ये भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। सेकेंड देखते हैं चांगला दर्रा। चांगला दर्रा भी आपका ये लद्दाख में है। अगला है जोजिला दर्रा, ये आपका ये भी लद्दाख में है जो कि जास्कर श्रेणी में है। तो प्रश्न कभी-कभी पूछ लिया जाता है जोजिला दर्रा किस श्रेणी में स्थित है, तो यह जास्कर श्रेणी में स्थित है और जो है श्रीनगर लेह मार्ग इसी दर्रे से होकर के जो है गुजरता है, जोजिला दर्रे से ही। अगला है आपका बुर्जिल दर्रा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये आपका जम्मू कश्मीर में है, ये श्रीनगर को गिलगित से जोड़ता है बुर्जिल दर्रा। अगला है पीर पंजाल दर्रा, ये भी आपका जम्मू कश्मीर में ही स्थित है। बनिहाल दर्रा, ये भी आपका जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में है। ये जम्मू से श्रीनगर मार्ग इसी दर्रे से होकर गुजरता है और इसी दर्रे पर जवाहर सुरंग का निर्माण भी किया गया है। तो प्रश्न जो है पूछा जाता है कि जवाहर सुरंग जवाहर सुरंग का निर्माण किस दर्रे पर जो है किया गया है, तो बनिहाल दर्रे पर जो है जवाहर सुरंग का निर्माण किया गया है। अगला देखते हैं आप शिपकिला दर्रा। शिपकिला दर्रा ये हिमाचल प्रदेश में है और ये आपका जास्कर श्रेणी में स्थित है। यह शिमला को तिब्बत से जोड़ता है और सतलज नदी इसी दर्रे से होकर भारत में प्रवेश करती है। यह दर्रा भारत चीन के मध्य व्यापारिक मार्ग भी है। तो याद रखिएगा शिपकिला दर्रा किस राज्य में है, हिमाचल प्रदेश में, और ये जास्कर श्रेणी में स्थित है। दोस्तों यदि आप यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एससी एग्जाम के प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ के अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं और आप आसानी से एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। अनअकैडमी पर जो है UPPSC, प्रीलिम्स एग्जाम्स के लिए फ्री टेस्ट सीरीज कराया जाता है। ये हर रविवार को दोपहर एक बजे और शाम को सात बजे इसका एनालिसिस भी कराया जाता है। टेस्ट आपका बिल्कुल फ्री है, इसे आप लोग ज्वाइन जरूर कीजिएगा। यूपीपीएससी अभ्यास ये आपका सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे जो है अनअकैडमी पर कराया जाता है। ये सभी एग्जाम्स के लिए जो है महत्वपूर्ण है, तो इसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पे आपको ये सभी फीचर्स जो है उपलब्ध होंगे। बैच कोर्सेज जो अभी अवेलेबल हैं अनअकैडमी पर, UPPSC upper subordinate foundation batch course 2022 ये आपका 22 अप्रैल से शुरू हो गया है। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया गया है। फिर Pragati 90 days UPPSC RO ARO prelims batch course है, ये आपका 28 अप्रैल से शुरू हुआ है। तो जो लोग आर ओ आर ओ की तैयारी करना चाहते हैं आप इस बैच से जुड़ के जो है तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद अनअकैडमी पे जो है U P S I, R O A R O, lower P C S, U P triple S C PET, लेखपाल, ये सभी एग्जाम के लिए जो है कोर्सेज अवेलेबल हैं, आप लोग जो है जुड़ सकते हैं। यदि आप अनअकैडमी पे सब्सक्रिप्शन लेना जो है चाहते हैं तो आप हमारा रेफरल कोड यूज कीजिएगा exam learner, जिससे आपको इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट जो है मिल जाएगा। वन मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको बारह सौ साठ रुपये पे करना है, थ्री मंथ का इकतीस सौ पचास, सिक्स मंथ का पाँच हज़ार चालीस है। उसके बाद एक साल का सब्सक्रिप्शन तिरसठ सौ और दो साल यानी कि चौबीस मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको सात हज़ार पाँच सौ साठ रुपये हमारे रेफरल कोड के साथ जो है पे करना है। तो ये रेफरल कोड आप लोग यूज जरूर कीजिएगा। तो अनअकैडमी पर जो है यदि आप जुड़ना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर से सबसे पहले अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा। उसके बाद आप अपनी तैयारी को जो है बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो अगला है अब आपका देवसा दर्रा। देवसा दर्रा ये हिमाचल प्रदेश में ही है। ये कुल्लू जिले को स्पीति से जोड़ता है। तो प्रश्न यदि पूछा जाए कि कुल्लू जिले को स्पीति से कौन सा दर्रा जोड़ता है, तो देवसा दर्रा जोड़ता है। आगे देखते हैं आप लुंगलाचा दर्रा, ये भी हिमाचल प्रदेश में ही है। ये लेह लद्दाख को जो है मनाली से जोड़ता है लुंगलाचा दर्रा। रोहतांग दर्रा ये आपका हिमाचल प्रदेश में है और पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है। तो यदि पूछा जाए रोहतांग दर्रा किस श्रेणी में है, तो यह पीर पंजाल श्रेणी में है। बड़ा लाचा दर्रा ये भी आपका हिमाचल प्रदेश में है और ये जास्कर श्रेणी में है। लेह लद्दाख को मंडी लाहौल से जोड़ता है बड़ा लाचा दर्रा। अगला है माना दर्रा। माना दर्रा ये आपका उत्तराखंड राज्य में है और कुमाऊं श्रेणी में यह स्थित है। गढ़वाल जो कि उत्तराखंड में है को तिब्बत से जोड़ता है यह दर्रा और इस दर्रे पर स्थित देवताल झील से सरस्वती नदी निकलती है। तो माना दर्रा पूछा जाए उत्तराखंड में है। अगला है नीति दर्रा। नीति दर्रा भी आपका उत्तराखंड में ही है। इस दर्रे से मानसरोवर कैलाश यात्रा की जाती है। तो यदि प्रश्न पूछा जाए कि मानसरोवर कैलाश यात्रा किस दर्रे से होकर की जाती है, तो नीति दर्रे से। अगला है लिपुलेख दर्रा, कई बार पूछा जा चुका है, ये उत्तराखंड में है। उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है लिपुलेख दर्रा। नाथुला दर्रा ये भी जो है कई बार पूछा गया है, तो ये सिक्किम में है और ये डोगेक्या श्रेणी में है नाथुला दर्रा। ये तिब्बत जाने का मार्ग देता है और यह भारत चीन का व्यापारिक मार्ग जो है इसी दर्रे से होता है, नाथुला दर्रे से ही।
अगला है अब आपका डोंगेकिया दर्रा। डोंगेकिया दर्रा ये सिक्किम में है और भारत की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील चोलामू झील इसी दर्रे पर जो है अवस्थित है। तो एक जो है प्रश्न यहाँ से आपका बन सकता है कि भारत की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील का नाम क्या है, तो वह चोलामू झील और यह डोंगेकिया दर्रे पर ही जो है स्थित है। अगला है जेलेपला दर्रा। जेलेपला दर्रा सिक्किम राज्य में है और ये तिब्बत जाने का मार्ग जो है इसी दर्रे से होकर जाता है। बोमडिला दर्रा ये आपका अरुणाचल प्रदेश में है। लहासा तिब्बत जाने का मार्ग इसी दर्रे से होकर के जो है गुजरता है। अगला है यांगदाप दर्रा। यांगदाप दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है। इस दर्रे के निकट से ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है। अगला देखते हैं दीफू दर्रा। दीफू दर्रा आपका अरुणाचल प्रदेश के पास है और ये भारत म्यांमार के मध्य परिवहन तथा व्यापार को सुगम बनाता है दीफू दर्रा। तो याद रखिएगा दीफू दर्रा किस राज्य में है, तो अरुणाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट है पांगसाउ दर्रा, ये भी आपका अरुणाचल प्रदेश में ही है पांगसाउ दर्रा। तुजू दर्रा, तुजू दर्रा है आपका मणिपुर में। ये इम्फाल से म्यांमार जाने का मार्ग इसी दर्रे से होकर के जो है गुजरता है। थालघाट दर्रा महाराष्ट्र में है। मुंबई नागपुर कोलकाता रेल मार्ग थालघाट दर्रे से ही गुजरता है। अगला है आपका भोरघाट दर्रा। भोरघाट दर्रा महाराष्ट्र में है। ये मुंबई को पुणे से जोड़ता है यह दर्रा। और पालघाट दर्रा ये केरल में है। और कालीकट त्रिचूर से कोयम्बटूर इडोर रेल एवं सड़क मार्ग पालघाट दर्रे से ही गुजरता है। थांगला दर्रा उत्तराखंड में है और सेनकोट्टा दर्रा ये आपका केरल में है। ये तमिलनाडु को केरल से जोड़ता है सेनकोट्टा दर्रा। तो ये था जो है आपका भारत के प्रमुख दर्रे जहाँ से हमेशा जो है प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिलता रहे। और पीडीएफ इसका टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।